Hey everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी के साथ एक इंपॉर्टेंट अपडेट शेयर करने वाला हूं जो कि एम्स के बीएससी एंड एमएससी कोर्सेज के रिगार्डिंग रहने वाला है। एंड यहाँ पर जो है मैं आपके साथ जो डिस्कस करूंगा बेसिकली वो टॉपिक ये है कि जो आपने रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट किया है तो फाइनल रजिस्ट्रेशन का स्टेटस के बारे में जो आप लोग क्वेश्चन कर रहे थे कि फाइनल स्टेटस का जो मतलब फाइनल रजिस्ट्रेशन का जो स्टेटस है वो कब तक अपडेट होगा, क्योंकि आपको जैसे पता होगा जो प्रीवियस वाला नोटिस था I think उसके अकॉर्डिंग I think 16 या 17 अप्रैल को जो है आपका फाइनल रजिस्ट्रेशन का स्टेटस अपडेट होना था, ठीक है। बट मे बी आप लोगों को ये चीज नहीं पता, काफी सारे कैंडिडेट्स को, कि जो शेड्यूल है वो आपका यहाँ पर जो है दोबारा से आया था, ठीक है, ये रीशेड्यूल हो गया था आपका। तो जो नया वाला जो नोटिस आया था उसके अकॉर्डिंग आपको आ, मैं ये बता दूं कि जो रजिस्ट्रेशन विंडो है वो 26 अप्रैल तक बेसिक रजिस्ट्रेशन की ओपन हो गई है एंड 30 अप्रैल तक जो है वो फाइनल रजिस्ट्रेशन की विंडो ओपन हो चुकी है, ठीक है। तो अभी भी अगर कोई कैंडिडेट ऐसा है जिसने अपना रजिस्ट्रेशन नहीं किया या फिर उसने बेसिक रजिस्ट्रेशन कर लिया था, फाइनल रजिस्ट्रेशन कंप्लीट नहीं किया, तो वो अभी भी 30 अप्रैल तक फाइनल रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट कर सकता है। और अगर किसी को अपना फ्रेश रजिस्ट्रेशन यहाँ पर करना है तो 26 अप्रैल तक वो कंप्लीट कर सकता है, ठीक है। तो इसी वजह से जो आपका फाइनल रजिस्ट्रेशन का स्टेटस है उसकी भी डेट यहां पर चेंज हो चुकी है। तो यहां पर आप देखोगे फोर्थ वाला जो पॉइंट लिखा है, status of application for BSc honours nursing, BSc nursing post basic and BSc paramedical course 2024। तो इसके लिए स्टेटस अपडेट इन्होंने लिखा है कि 8 मई 2024 को होगा, यानी कि फाइनल रजिस्ट्रेशन का जो आपका स्टेटस है वो जो अपडेट होगा वो 8 मई 2024 को होगा, यानी कि अभी आपको जो है वेट करना होगा, ठीक है। तो बेसिकली आपको करना क्या होगा कि 8 मई को आप एक बार शाम तक जो है लॉग इन करके चेक जरूर कर लेना कि आपके रजिस्ट्रेशन में कोई भी इशू तो नहीं है, ठीक है। तो ये चेक करना आप सभी के कैंडिडेट्स के लिए मैंडेटरी होगा, क्योंकि कुछ केसेस में, बहुत रेयर केसेस में अगर कोई रिजेक्शन आते हैं तो रिजेक्शन अगर आ गया एंड उसको अगर आपने करेक्ट नहीं किया तो उस केस में आपका एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा और आप ये सोचोगे कि मैंने तो सब कुछ सही कर रखा था एंड हो सकता है फिर आपका एडमिट कार्ड ही जनरेट ना हो, ठीक है। तो 8 मई को इवनिंग तक जो है आपने इसको एक बार लॉग इन करके अपने डैशबोर्ड को चेक कर लेना होगा कि आपका जो फाइनल रजिस्ट्रेशन है वो एक्सेप्ट हो चुका है या नहीं हो चुका है। और यही सेम चीज जो है एमएससी कोर्सेज वालों के लिए 9 मई को जो है यहां पर आपको दिखाई देगी, ठीक है। और जो आ, उसके बाद आपका जो मतलब क्या बोलते हैं, अगर कुछ भी प्रॉब्लम उसमें होती है तो उसके लिए लास्ट डेट जो है आपकी जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह आपको दोबारा से अपना सबमिट करना होगा। तो बीएससी नर्सिंग वालों के लिए, पैरामेडिकल वालों के लिए और पोस्ट बेसिक वालों के लिए जो लास्ट डेट है उसको अपलोड करने की वो 13 में रहेगी, और जो एमएससी वाले कोर्सेज है उनके लिए जो लास्ट डेट अपलोड करने के लिए रहेगी वो 14 में रहेगी, ठीक है। तो ये पूरा आपका जो रीशेड्यूल वाला नोटिस है जिसके अकॉर्डिंग मैंने आपको सारी इन्फॉर्मेशन बता दी। बाकी अगर किसी ने रजिस्ट्रेशन नहीं किया एंड मेरे से रजिस्ट्रेशन करवाना चाहता है तो मेरे को टेलीग्राम पे आप कॉन्टेक्ट कर सकते हो, तो टेलीग्राम आईडी आपको स्क्रीन पर दिख जाएगी। एंड बाकी कोई और जो अपडेट होगा उसके बारे में जो है मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, ठीक है। तो अब इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। I hope ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी होगी, तो इस वीडियो को जरूर लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो एंड बेल आइकन को प्रेस कर लो। Okay, so thank you and have a nice day.